चीन में कोरोना के महाविस्फोट से एक बार फिर दुनिया सहमी हुई है। ठीक उसी तरह जब वर्ष 2019 और 20 में चीन के वुहान में कोरोना का अटैक हुआ और दुनिया वहां की तस्वीर देखकर दहशत में आ गई थी, चीन में आज फिर वही हालात हैं। अस्पताल मरीजों से भरे हुए हैं, हर बेड पर मरीज है, एक भी बेड खाली नहीं है। डॉक्टर्स जमीन पर मरीजों को लिटाने के लिए मजबूर हैं। इस तस्वीर को देखकर किसी का भी दिल दहल जाएगा। ये वीडियो चीन के एक अस्पताल का है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। एक पिता अपने बच्चे के इलाज के लिए जमीन पर घुटनों के बल बैठकर गिड़गिड़ा रहा है, रो रहा है। उसके बच्चे को तेज बुखार है, लेकिन अस्पताल का मेडिकल स्टाफ भी मजबूर दिखाई दिया। महिला स्टाफ भी जमीन पर बैठ गई और बच्चे के पिता से
ये सिर्फ 1 एकड़ जमीन पर कृषि करके हर महीने 1 लाख तक कमाते हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
कहने लगी कि वो उसकी ज्यादा मदद नहीं कर पाएगी। चीन के अस्पतालों में डॉक्टर्स ओवर ड्यूटी कर रहे हैं। हालात यहां तक आ पहुंचे हैं कि कोरोना से संक्रमित होने के बावजूद कुछ एसिम्प्टोमेटिक डॉक्टर्स भी काम कर रहे हैं। चीन के अस्पतालों में जहां मरीजों के लिए जगह नहीं बची है, वहीं मुर्दा घर भी भर गए हैं। कई जगहों पर लाशों को अंतिम संस्कार के लिए भी वेटिंग चल रही है। अब आपको जो वीडियो दिखाने जा रहे हैं उससे पता चलता है कि चीन में फैला कोरोना कितना घातक साबित हो रहा है। 20 दिसंबर का ये वीडियो चीन की पत्रकार जेनिफर जेंग ने सोशल मीडिया पर शेयर की है। बीजिंग का ये वीडियो चाइना जापान फ्रेंडशिप अस्पताल का है। अस्पताल के कॉरिडोर में पीले पॉलिथीन में शवों को पैक करके रखा गया है। कॉरिडोर में एक दो शव नहीं, कम से कम 19 शव रखे हुए हैं। पत्रकार का दावा है कि उनकी मौत कोरोना की वजह से हुई है। सिर्फ अस्पताल ही नहीं, कोरोना से होने वाली मौत का आंकड़ा इतना ज्यादा है कि शवदाह गृहों के बाहर लंबी लंबी लाइन लगी हुई है। शव के अंतिम संस्कार के लिए 5 से 20 दिनों का वेटिंग पीरियड चल रहा है। अब आपको चीन से आया एक और वीडियो दिखाते हैं। इस वीडियो को भी चीन की पत्रकार जेनिफर जेंग ने सोशल मीडिया पर शेयर की है। इस वीडियो को 19 दिसंबर को शेयर किया गया है। ये चीन के हेनान प्रांत के शिनजियांग शहर में मौजूद एक फ्यूनरल होम यानी शवदाह गृह का है। शवदाह गृह में डेली अंतिम संस्कार के लिए आने वाले शवों की संख्या इतनी ज्यादा है कि फेयरवेल रूम में रेफ्रिजरेटेड कैबिनेट्स की एक पूरी नई लाइन ही लगानी पड़ी, लेकिन इसके बावजूद कैबिनेट कम पड़ गए और लाशों को जमीन पर ही रखना पड़ रहा है। पत्रकार का दावा है कि इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। इसका सीधा मतलब है कि चीन में कोरोना से मौत की तादाद काफी ज्यादा है। हालांकि चीन की सरकार मौत के आंकड़ों को छिपा रही है, लेकिन तस्वीरें हकीकत बयां कर रही हैं।
अब आपको एक और वीडियो दिखाते हैं। ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। चीन के अस्पतालों की हालत किस कदर खराब हो चुकी है, इसका ये सबूत है। 18 दिसंबर का ये वीडियो चीन की राजधानी बीजिंग के चुईयांगलू अस्पताल का है। अस्पताल में कोरोना मरीजों की संख्या इतनी ज्यादा है कि मरीजों को उसी रूम में इंतजार करना पड़ रहा है जिसमें कोरोना की वजह से हुई मौत के बाद शवों को रखा गया है। यानी मरीज और शव दोनों एक ही रूम में इंतजार कर रहे हैं। मरीज अपने इलाज का इंतजार कर रहा है और शव अपने अंतिम संस्कार का। अब पांचवी तस्वीर देखिए। ये चीन के तियानजिन शहर में एक अस्पताल का इमरजेंसी रूम है। इमरजेंसी रूम में कोरोना मरीजों की भीड़ लगी हुई है। परिजन अपने मरीजों के इलाज का इंतजार कर रहे हैं। कोई व्हील चेयर पर बैठा है तो कोई स्ट्रेचर पर लेटा हुआ है। ये वीडियो बता रहा है कि चीन में किस तरह कोरोना के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। चीन से आई एक और तस्वीर देखिए। अस्पताल में एक मरीज बेहोश होकर गिर गया। काफी देर तक इंतजार करने के बावजूद डॉक्टर्स उसे अटेंड करने नहीं आए। मरीज की तबीयत काफी खराब थी, वो बेहोश होकर गिर गया। कोरोना के विस्फोट से चीन का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कोलैप्स होता दिखाई दे रहा है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक चीन में कोरोना जो तबाही मचा रहा है वो अभी खत्म होने वाला नहीं है। 80 करोड़ लोगों के संक्रमित होने का खतरा है। यही नहीं, आने वाले महीनों में चीन में 20 लाख लोग मारे जा सकते हैं। चीन में कोरोना का पीक 22 जनवरी तक चल सकता है। 22 जनवरी के बाद केस घटने शुरू होंगे। इस बीच चीन सरकार ने पूरे मामले पर चुप्पी साध रखी है। चीन न तो ये बता रहा है कि अब तक कितने लोगों की कोरोना से मौत हुई है और न ही ये बता रहा है कि चीन के किन किन इलाकों में कोरोना का सबसे ज्यादा कहर बरपा है। वहीं अमेरिका ने चीन में फैले कोरोना वायरस के वेरिएंट पर चिंता जताई। अमेरिका को डर है कि कहीं चीन का ये वायरस दुनिया में ना फैल जाए।
The United States joins the rest of the world in hoping to see the PRC defeat this outbreak and to get COVID under control. That, of course, is the case because we don't want to see death or disease spread anywhere. We also know that whenever the virus is spreading anywhere widely in an uncontrolled fashion, it has the potential for variants to emerge. We've already seen firsthand the cost of variants that have mutated and that have spread around the world. But third, we also note that what happens in China does have implications for the global economy.
लेकिन चिंता सिर्फ चीन की नहीं है। कोरोना दुनिया के दूसरे देशों में भी सिर उठा रहा है। एक हफ्ते में दुनिया में कोरोना के 35 लाख नए मामले सामने आए हैं। वहीं 9,928 लोगों की मौत भी हुई। चीन, जापान, दक्षिण कोरिया और फ्रांस में एक हफ्ते में सबसे ज्यादा केसेस आए हैं।
इसलिए कोरोना को लेकर एक बार फिर से कमर कसने की जरूरत है। Bureau report, Zee Media.
ये सिर्फ 1 एकड़ जमीन पर कृषि करके हर महीने 1 लाख तक कमाते हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।